हालो फ्रेंड्स हाव यू दूइंग है तुड़ेंग है तुड़ेंग है यहां पर होता क्या है कि कभी-कभी कुछ ऐसे हम इंडिकेटर्स लेते हैं जिससे पूरा कम्लीट नुट्राइजेशन एक हिस एंड पॉइंट पे पता नहीं चलता जैसे यह हमारे पास एंडिकेटर हम यूज कर रहे हैं इसको यह हम एक्स मानते हैं और इसको यह हम वाय मानते हैं तो फिनॉप्थैलिन इंडिकेटर यूज करेंगे तो यह एने वच इसको हम जैसे हैं से हम डाइटरेट कर रहे हैं तो फिनॉप्थैलिन इंडिकेटर यूज करेंगे तो वह पूरे एने वच के कम्लीट नुट्राइजेशन पे एंड पॉइंड पॉइंट पे कलर चेंज शो करेगा लेकिन इंडिकेटर नुट्राइजेशन को यह चेंज मलब शो नहीं कर पाएगा बलकि यह अपने पास यहां पे इसके हाफ नुट्राइजेशन को की इंडिकेट कर पाएगा मजब यह जो एने टुट्राइजेशन को इंडिकेट नहीं कर पाएगा जबकि अधी हम एकसेयल के साथ इधी इस मिक्षर को हम टाइटेट कर रहे हैं और इधी हम मिठाइल औरेंज यूज करें तो यह पूरे नुट्राइजेशन को साथ-साथ पूरे ने टुट्री के नुट्राइजेशन को शो करेगा जबकि फिनॉप्थैलीन क्या कर रहा है यह हाफ अधी नुट्राइजेशन को शो कर पा रहा है तो इसमें दो तरह की केसस बनते हैं एक तो हम शिरुवात से फिनॉप्थैलीन का इस्तिमार करके यही हम टाइटेशन करें XL के ही इस मिक्षर को यदि हम XL के साथ में टाइप ट्रीट करें और फिनॉक्थेलिन इंडिकेटर शुरुआज से डालें तो यह अपने पास नवेश के complete utilization को बता रहा है और ने टू सीयो स्वी के half utilization को ही शुकर रहा है और यदि हम शिरुवात से methyl orange इस्तेमाल करते हैं इसी मिक्षर के लिए यदि हम शिरुवात से methyl orange का इस्तेमाल करें तो यह पूरे जो आपने पास नवेश है प्लस पूरे जो ने टू सीयो प्री है उसके को बताएगा दूसरी बाद यह होती है कि यदि हम यहां पर हमने फिनॉप्थेलिन इंडिकेटर का यूज करके इस से टाइटरेट किया ना जो बचा हुबा सुलीशन है रेज सुलीशन इसको हमने मिथायल औरेंज का इस्तिमाल करते हुए टाइटरेट किया तो अब जोकि एने वेज पुरी तरह से निट्रलाइज हो चुका है और आधा एने टूसी यूट्री निट्रलाइज हो चुका है तो यह जो मिथायल औरेंज है यह बचे हुए एने टूसी यूट्रे के निट्रला का यूज करके इस मिक्षर को HCL के साथ टाइटरेट किया एंड पॉइंट आ गया तो वहां पर उस मिक्षर में NaOH पुरी तरीके से समाफत हो चुका है और बच्चा क्या अपने पास यहां पर आधा अब बच्चे हुए आधे एने टो सीओ प्री के लिए कौन शो करेगा यह कलर चीन मिठाइल औरेंज तो यह एक केस है दूसरा है अपने पास यहां पर एने ओएच और अगर हम यहां पर एने ओएच और एने एच और यूज करें इसका मिक्षर है तो यह अपने पास यहां पर फिनॉप्थालीन का यहीं हम यूज करते हैं तो फिनॉप्थालीन इंडिकेटर का यूज करते हुए सेल के साथ ट्राइटेट करें तो यह एने ओएच के कम्प्लीशन को तो बताएगा लेकिन एने एच सी ओथी सपोस्ट इसकी वालिव है जैज तो यह एने एच सी ओथी के बारे में कुछ भी नहीं बतलाएगा केवल यह अपने पास पिनॉप्थालीन जो है वो एसेल के साथ ट्राइट करेंगे तो एने ओएच के कम्प्लीट नूट्राइज़ेशन को ही शो करेगा जब कि यदि हम मिथायल औरेंज का यूज करें और एसेल से इसको ट्राइट करें तो यहां पर यह पूरे एक्स को और पूरे जैड को मलब एने एक्स सी उसरी के कम्प्लीट को यह नूट्राइज़ेशन को यह इंडिकेट कर देगा इसी में फिर दूसरी पॉसिबिलिटी के आएगी कि जो यह जो फिनॉट्राइज के यूज करके हमने एसेल के साथ ट्राइटेट किया तो वो जो रिमेनिंग सुलीशन है रेस्ट सुलीशन बचा हुआ मिक्सर उसको यह दि हम मिथायल औरेंज के इस्तिमाल से एसेल के अग बचा हुआ जो जो जैड है दैस नह-COO3 उसके नुट्राइज़ेशन के एंड पॉइंट को यह शू करेगा खीक है और तीसरा एक कॉमिनेशन हमारे पास आता है यदि हम Na2CO3 यदि हम Na2CO3 इसको यदि हम X मान लें और प्लस NaHCO3 इसको हम Z मान लें यह इसको य ले शुबात मिदी लिया तोस के साब से और यदि हम इस मिक्षर को HCL के साथ टाइट करें यूजिंग फिनॉप्थाली आज इंडिकेटर तो यह अपने पास यहां पर सुवाइबाई टू के कंप्लीशन को बताएगा परलब Na2CO3 के आधे यूट्रिलाइजेशन को और यह Z के बारे में कुछ भी नहीं बतला पाएगा जबकि यदि हम यहां पर मिठायल औरेंज का यूज करें और इसको हम HCL के अगे टाइट करें तो यह पूरे वाय के कंप्लीशन को नूट्रिलाइजेशन को और प्लस Z इसके कंप्लीट नूट्रिलाइजेशन को यह शो करेगा और इसमें भी दूसरा पॉसबिलिटी आता है फिनॉक्थैलिन के साथ में जब हमने टाइटरिट फिनॉक्थैलिन का यूज करके हमने टाइटरिट कर लिया अब रिमेनिंग सुलीशन को यदि आप मिधायल औरेंज के हिल्प से एच सीयल के अगींस टाइटरिट करें तो बचा हुआ एने टूसी यूट्री मनलब वाय बाय टू प्लस जो Z है मनलब एने एच सीयो त्री इसके कंप्लीशन को यह उप्लाएगा लेट सी कुछ हम प्लीशन एक एक यह दू केस हम सॉल करके देखें यह कराते हैं सारे डबल टाइटरिशन ठीक है इसमें हमारे पास एक क्विश्चिन है विए गिवन 25 ml of a mixture of 25 ml mixture हमारे पास दिया हुआ है एने ओ एच प्लस एने टू सीयो त्री का एक मिक्शर दिया है तो इसको हमने फिनॉक्थालीन इंडिकेटर का यूज करके हमने HCL के अगें स्टाइटेट किया और इस HCL का हमें 0.1 नॉर्मल और इसका हमें 25 ml की जरूरत पड़ती है इस स्टाइटेशन में ठीक है यह पहली बार हम ने किया अब सेम मिक्शर जो 25 ml हमारे पास जो एने ओ एच और Na2CO3 का जो मिक्शर है इसको अब की बार मिथायल औरेंज का इस्टिमाल करके हमने HCL की अगें स्टाइट किया और अब की बार यहां पर हमें 0.1 नॉर्मल और 30 ml HCL की जरूरत हमें पड़ती है तो कहता है कि calculate the amount of Na2CO3 and NaOH in 1 litre एक litre में Na2CO3 और NaOH के कितनी कितनी quantities present है कहता है ठीक है तो सबसे पहले यदि हम देखें तो यह अपने पास यहां पर normality into volume in milliliter यह होता है अपने पास milli equivalent तो यह अपने पास यहां पर कितने milli equivalent आ रहा है 2.5 milli equivalent ठीक है यह जो 2.5 milli equivalent है 2.5 milli equivalent यह किस किस को indicate कर रहा है complete NaOH के neutralization को plus half of Na2CO3 के neutralization को जबकि यहां पर HCl के कितने milli equivalent की हमें आश्च जरूरत पढ़ रही है 3 milli equivalent की यह तो 3 milli equivalent है जो HCl का यह हमारे पास यहां पर complete NaOH को और complete Na2CO3 को indicate कर रहा है तो इस case में हमें 0.5 milli equivalent वहां पर हमें 3 milli equivalent की जरूरत पढ़ी जब हमने methyl orange का इस्तेमाल किया और पहली बार हमें 2.5 milli equivalent HCl की जरूरत पढ़ी जबकि हमने phenocytalin indicator का इस्तेमाल किया तो यह जो 0.5 milli equivalent है यह जो 0.5 milli equivalent है यह indicate कर रहा है half of बचे हुए Na2CO3 को जो की phenocytalin के द्वारा neutralize हो रहा है इसने पूरे NaOH के completion को इसको यह पूरा neutralize हो गया और आधे Na2CO3 के neutralization को ही indicate किया था जब हमने phenocytalin indicator का use किया था तो यहां पर यह जो 2.5 milli equivalent है यह पूरा Na2CO3 पूरा Na2CO3 को indicate कर रहा है और यह जो 30 ml.1 30 into 0.1 3 milli equivalent यह 3 milli equivalent पूरे Na2CO3 को के complete neutralization को HCL के द्वारा होने वाले को indicate कर रहा है तो यहां पर 3 milli equivalent और यहां 2.5 milli equivalent तो जो extra good 0.5 milli equivalent है वो किसके लिए था बचे हुए Na2CO3 के neutralization के लिए था तो एने वेश मलब Na2CO3 के टोटल milli equivalent के दिए हम बात करें टोटल milli equivalent of Na2CO3 यह हो जाएदा 0.5 into 2 that is equal to 1 milli equivalent पलब इस 1 हीज़ती मिली equivalent है इसमें से 1 milli equivalent किसके लिए है Na2CO3 के लिए तो Na2CO3 के milli equivalent सब कितने आगा है 1 तो बचा हुआ जो milli equivalent है वो एडेमवज का हो जाएगा दो milli equivalent अब चीजे बड़ी आसाल हो गए अब यहां पर अपने पास ज़़ए आप देखिए यह 25 ml से हमने साट किया अध्यान रखना तो यह प्रेपास यहां पर यही एने 2CO3 की बात करें तो इसके milli equivalent बराबर W upon E into 1000 यह होता है और इसके milli equivalent है बाद W हम find out करना चाहते हैं इने 2CO3 का equivalent पास है 53 और ही आगे अपने पास यहां पे 1000 तो 53 बाई 1000 तो इक्वल तो 0.053 ग्राम्स यह 25 ml में है 25 ml को neutralize करने के लिए 1 milli equivalent के दर पड़े थी तो 1 लीटर में इतना होगा यह अपने पास यहां पर आजाएगा अगर 25 ml में हमारे पास जो है 0.053 ग्राम्स यह ने 2CO3 प्रेजन था तो उसे 1000 ml में इतना होगा तो इस इस 0.053 into 1000 divided by 25 तो यह अपने पास यहां पर इसके विए आप सौल कर लोगे तो यह इसका आंसर आजाएगा उसी तरह से जो एने ओएच है एने वरेश के कितने मिली इक्वलेंट्स है दो कितने में 25 ml में 25 ml में तो इने वरेश के लिए हमारे पास जो क्याल्कुलेशन आएगा वो है अपने पास इसके मिली इक्वलेंट्स बराबर डबली अपॉन एंटो 1000 और यह आगे अपने पास दो मिली इक्वलेंट्स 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 है इसका 40 और यह आगे अपने पास 1000 मनलग W बराबर आगे यहां पे 80, 40 into 2, 80 upon 1000 यह अपने पास आजाएगा 8 into 10 is to power minus 2 यह 0.08 ग्रांज फिर वही 25 ml में 0.08 ग्रांज ए तो फिर 1000 ml में कितना होगा 1000 into 0.08 upon 25 तो इनके आंसर है यह अपने पास जो एने टू सीओ थी है यह करीब करीब अपने पास 2.12 ग्रांज के आजपास और ने वे 3.2 ग्रांज के आजपास लोकेट आफ वान मूर केस एक और केस हम लेकर के समझते हैं लिए सी यह हमारे पास दिया हुआ है 10 ml का एने टू सीओ थी 10 ml एने टू सीओ थी और प्लस एने एच सीओ थी का मिक्शर है इसको हम टाइटेट कर रहे हैं पहले फिनॉप्थेलिन इंडिकेटर का यूज करके और यह अपने पास यहां पर 0.1 मुलार है यह अपने पास है यहां पर 2.5 ml तो पहले ही बात कि एच्टू एस सो पूर है तो यह अपने पास कितना हो जाएगा 0.2 नॉर्मल नॉर्मालेटी बराबर मुलारेटी इंटो बालस फाक्टर है तो यह आ जाएगा अपने पास यहां पर 25.2 मुलार यह मलब बार 2.5 यह 25 इंटो 2 इंटो 10 इंटो पार माइनस 2 माइनस 1 माइनस 2 यह आ जाएगा अपने पास 50 यह फिर 0.5 50 इंटो 10 इंटो पार माइनस 2 यह 0.5 मेरी एक्वालेंस मनलब यह जब हम फिनॉप्थलें का यूज कर रहे हैं तो यह किस किस को बता रहा है यह आधे ने टो सी यूट्री को बता रहा है बस अब आगे यही जो सुलीशन बचा यह जो सुलीशन है इसको हम आगे फिर से टाइटेट कर रहे हैं अब की बार जो इंडिकेटर है वो है मिठाइल और एंज और हमको 2.5 मल की जरुरत पड़ रहे हैं फिर से और इसके 0.4 नॉर्मल 0.4 नॉर्मल की जरुरत पड़ रहे हैं H2SO4 के तो यह अपने पास किसको बता रहा है रिमेनिंग जो एने टो सी यूट्री जो आप हाफ अफ एने टो सी यूट्री है उसको इंडिकेट कर दिया था पिलॉप थालीन ने अब बचा हुआ एने जो एने टो सी य है और नॉर्म सी यूट्री का कंप्लीट नॉट्राइजेशन को यह इंडिकेट कर रहा है और इसकी वाल्यू अपने पास यहां पर कितनी हो जाएगी 25 इंटू 4 इंटू 10 इंस्टिव पार माइनस तू मनलब 100 इंटू 10 इंस्टिव पार माइनस तू या फिर अपने पास 1 इक वालंट यह जो 1 वालंट है जिए जो 1 वालंट है यह किस किस के लिए रस्पॉंसबल है जो 1 मिली इक वालंट है यह पने पास रस्पॉंसबल है 1 मिली इक वालंट of this H2SO4 यह रस्पॉंसबल है half of Na2CO3 के लिए प्लस अपने पास यहाँ पर NaHCO3 के लिए और इसकी वालंट कितनी आगे कि अपने पास 1 1 मिली इक वालंट और यहाँ पर जो 0.5 मिली इक वालंट है वो रस्पॉंसबल है बिटा केवल half of Na2CO3 के लिए 0.5 यह पने पास मिली इक वालंट है वो किसके लिए है अपने पास half of Na2CO3 के लिए और इसका अपने पास यहाँ पर आ रहा है दुससा पॉइंट 5 मिली इक वालंट यह रस्पॉंसबल है पने पास half of Na2CO3 के लिए और इसका अपने पास यहाँ पर आ रहा है दुससा 0.5ु homemade half of Na2CO3 to one 1 के आ जाएगा अपने पास यहाँ पर Na2CO3 की लिए 1 दिक यहाँ अपने पास यहाँ पर Na2CO3 के लिए इसका दोग्ण होगा अपने पास यहाँ पर 0.5 नहों गाएगा आ पने पास यहाँ पर Na2CO3 का equivalent तो Na2CO3 के total अपने पास milliequivalents कितने आ गए यहां पे 1 milliequivalent 0.5 और वहां पर कितना है 0.5 that is equal to 1 तो बचा हुआ यहां total कितना लग रहा था अपने पास यहां पे 1 इसमें से half 0.5 milliequivalent कहां पर consume हो रहा है Na2CO3 के लिए और बचा हुआ 0.5 milliequivalent कहां पर consume हो रहा है Na2CO3 के लिए So Na2CO3 के milliequivalents निकलाए तो that is equal to W upon E 53 इंटर 1000 So यह आ जाएगा आपने पास यहां पर W की value that is equal to 0.053 grams लेकिन वो कितने में है पर 10 ml में था तो 1 liter में निकालना है अपने को तो 10 ml में यह आ रहा है 0.053 grams तो फिर अपने पास 1000 ml के लिए कितना आजाएगा 1000 into 10 upon 10 वैसे ही Na2CO3 Na2CO3 कितना है हमारे पास 0.5 milliequivalent that is equal to W upon इसका equivalent मां आसरेक सॉल्ट है तो sodium 23 प्लस hydrogen 24 प्लस carbonate 60 तो यह आ जाएगा आपने पास यहां पर 84 into 1000 84 into 0.5 that is 42 और यह आ जाएगा 42 into 10 पाव माइनस 3 यह पिर 0.042 0.042 grams यह कितने में है 10 ml में है बिटा शुरुआट में हमने 10 ml लिया हुआ है तो 1000 यह अपने पास 10 ml में कितना हो जाएगा 10 ml में 0. 0.042 grams 1000 ml में यह आजाएगा आपने पास यहां पर 1000 into this is 42 upon 10 ml 4.2 grams तो इसके जो answers है यह है पने पास 4.2 gram नह CO3 और Na2CO3 करे-करे 5.3 grams यह है इनके answers ठीक है आई होग पा आपको समझ में आया और आपको मज़ा भी आ रहा है तो फिर आप मेरे चैनल पर सब्स्राइब कर सकते हैं ऐसे छोटे मोटे important चीज़े हैं वो मैं समय समय पर डालता रहता हूँ तो आपको कर्फी health मिलेगी अभी आगे चल करके मैं इसमें जो NCRT का पूरा inorganic complete वो भी मैं डालने वाला हूँ तो आप चैनल को subscribe पीजिए ठीक है ठीक है थैंक्यू आपको